नमस्कार दोस्तो तूटा हुआ विश्वास और छूटा हुआ वच्पन सिंदेगी में कभी वापिस नहीं मिलता नमस्कार दोस्तो रादे रादे स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल केवी रासी फल्म आज हम बात करने जा रहे हैं कुमबरासी वालो की कुमबरासी वालो का चार दिसंबर दिन रभीवार कैसा रने वाला है उन्हें आने वाली समय में किनकिन्ची जोसे सावधान रना होगा और कुमबरासी वालो को आने वाली समय में वो कौन-कौन सी खुशकबरिया मिलने वाल तो दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुम्बरासी वालों का पारिवरिक जीवन कैसा रहेगा उनका बिजनेस वैपार कैसा चलेगा उनका प्रेम संबंद कैसा रहेगा और साथ इसाथ उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आज दोस्तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आल पर सिलेक्ट करें अब बात करते हैं दोस्तो आज के पंचांग की आज का पंचांग है चार दिसंबर 2022 दिन रवीवार आज की तीथ ही द्व वी नी निन चतरे पच चल रहा है शुकल पच दोस्तो आज सूरदेव द्रेह होंगे सुवेच छेबच के अंठावन मिनट पे सूरदेव अस्तोंगे साम पांज बच के चोबीस मिनट पे दोस्तो आज का सुब समय सुवेच ग्यारा बच के पचास मिनट से दो पहर एक करना हैं तो इसी समय करें आपके लिए सुब रहीगा और साथ ही साथ आज का असुब समय साम चार बच के दो मिनट से साम चार बच के 42 मिनट तर दोस्तों आज आपका लखी नमबर नौ और लखी कलर है हरा और फिरोजी अब बात करते हैं दोस्तों आज के चानक नीती ज्यान के पारे मिन चानक जी कहते हैं बुरे समय में इंसान को करने चाहिए ये काम जल्द खतम हो जाएगा बुरा वक्त जिहां दोस्तों सर्व प्रतम हैं भैबीत ना हो या डरे नहीं बुरा समय आने पर इंसान भैबीत हो जाता है और घवरा नहीं लगता है इसलिए घवराई नहीं, बल्कि सांथ और इस्थिर मन से उस समस्या की वज़ा ठूंड़े। नमबर दो, प्रतिकिरिया पर ध्यान दे। परिश्थिति और परिणाम कभी भी इंसान के हाथ में नहीं होता। लेकिन उस परिश्थिति और परिणाम पर कैसी प्रतिकिरिया देनी है। वस्थ प्रतिसत इंसानों के हाथ में है। नमबर तीन, बुरे वक्त में आउसर तलास है। अच्छा और बुरा समय एक ही सिक्ख्य के दो पहलू है। इसलिए बुरे समय में जीवन को बहतर बनाने के आउसर तलासने चाहिए। तो दोस्तो आज का चानक निति ज्यान आपको पसंद आया। तो एक लाइक जरूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तो आज के कुंबरासी फल के बारे में कैसा रहीगा आपका आज के दिन आईए जानते हैं। तो दोस्तो आप भावनात्मक तौर पर बहुत समवेद अंसील हैं। इसलिए ऐसे हालात से बचें जो आपको चोट पहुचा सकते हैं। अपने जीवन साती के साथ मिलकर आज आप भविस्य के लिए कोई आर्थिक योजना बना सकते हैं। और उम्मीद है कि या योजना सफल भी होगी। अपने बच्चों के साथ एक दोस्ताना रिस्ता विकसित करें। एवन पुरानी बातों को पीछे छोड़कर आगे आने वाली अच्छे वक्त की और ध्यान दे। आपकी कोशी से फलदाई रहेंगे। दोस्तों प्रेम निसीम होता है सभी सीमाओं की परे। आपने ये बाते पहली भी सुनी होंगी। लेकिन आज वद दिन है जब आप अगर चाहें तो यह स्वयम मैसूस कर सकते हैं। आपने बहुत कुछ हासिल करनी की छमता है। इसलिए अपने रास्ते में आने वाली सभी मौकों को जट से दबोच दे। आज आप खाली वक्त का सही उपियोग करने के लिए अपने पुराने मित्रों से मिलने का प्लैन बना सकते हैं। दवाहिक जीवन में गर्म जोसी और गर्म खाने की बहुत एहमियत होती है। आप आज दोनों काही लुपत उठा सकते हैं। साथ ही आपको बताएं किसी मुश्किल मुकाम को मेहनत और परिश्रम से हासिल कर लेंगे। इसलिए चुनोतियों से घबराएं नहीं बलकि उनका डट कर साम न करें। मानसिक और आत्मिक सुख सांती का अनुभाव करेंगे। बच्चे अपने पढ़ाएं की प्रती एकागर चित्र होकर ध्यान लगाएंगे। लेकिन दिन के उत्रार्थ में ग्रह स्थिती कुछ प्रतिकूल बन सकती है। नकरात्मक परिस्थित्यों में आपका मनुबल गिरेगा नहीं। इस समय कोई भवी से सम्मधिक योजनाएं निस्पसल हो सकती है। इस निस्पसल को अपनी आप सफल बनाने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। तनाव लेनी के बज़ाएं पुना प्रियास करने का कोशिश करें। इससे सफलता जरूर प्रदान होगी। दोस्तों किसी कारी की उचित जानकारी ना होनी की वज़ा से कोई बड़ा ओडर आपके हाथ से निकल सकता है। कुछ लोग आपको कनफ्यूज करने की कोशिश करेंगे लेकिन दूसरों की बातों में ना आकर अपने निन्नय को ही सर्व परी रखें। जीवन साती की सला वस्योग आपके लिए लाबदायक रहेंगे एवं युवाव की दोस्ती प्रेम संबंधों में तबदील हो सकती है। साती आपको बताएं दिल की बाते दिल ही जाने और जाने ना कोई लेकिन आपके मामले में ऐसा नहीं है क्योंकि आप अपने दिल की हर बात अपने साती से से सेर करते हैं। आप दोनों की केमिस्ट्री एकदम पर्फेक्ट है और यही कारण है कि लोग आपकी मिसाल देते हैं। आज आप सामुही गतिवीद्यों में रूची रखेंगे साथी समान विचारधारा वले लोगों के साथ चर्चा की भी संभावना है। आपका कार्य आपको संतूष्टी देगा जिससे आप प्रफुलेद मैसूस करेंगे। आपका सोना भी आपके प्रियासों की तारीफ करके आपकी हर संभव मदद करेगा। खुसियों और सफलता के लिए एक दूसरे के प्रती बफादार रहना और प्रेना देना बहुत जरूरी है। साथ ही आपको बताएं, आप आज जो भी करेंगे उसमें एक नए उर्जा और नया लक्षे दिखाई देगा। आपकी बाचीत का इस्तर आप विश्वशने रूप से बहतर हो गया है। और आप ऐसे किसी व्यक्ति से भी मिल सकते हैं, जो आपकी जिन्दगी को वीत्य या ध्यात्मिक रूप से प्रभावित करेगा। आपको इस अवसर का लाव उठा कर अपनी वर्तमान समझा को खत्मे करने के लिए सोचना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों आपके लव लाइप की आपका प्रेम जीवन कैसा रहीगा आई ये जानते हैं। तो दोस्तों आप आज किसी ऐसे आदमी से मिलेंगे जिससे आप व्यक्तिकत तोर पर तो बहुत प्रभावित होंगे लेकिन आपको कोई मान से एक उलजन हो सकती है। आप किसी ऐसे आदमी को चुनना चाहते हैं जिसके पास आपको देने के लिए काफी कुछ हो लेकिन प्यार इतना स्वार्थी नहीं हो सकता। इसलिए अगर आप प्यार पाना और प्यार करना चाहते हैं तो आपको यह विचार छोड़ने होंगे और मिल जुलकर चलने की रहा पर चलना होगा। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यपार और केरियर के। तो दोस्तों आप रित्यासी धन की प्राप्ति के आज योग बन रहें। आपको ऐसे धन की प्राप्ति हो सकती हैं जिसके बारे में आपने सोचना छोड़ दिया था। आज आप अपने निश्क्रिय निवेश के उपर भी ध्यान दें क्योंकि वहां से भी आपको सुपसंदेश मिल सकता है। दोस्तो अगर किसी ने आपसे उधार लिया है और जिसे आप लगभग भूल चुके हैं वहां से भी धन प्राप्ति का सुपसंदेश मिल सकता है। तो दोस्तो ये था अचका कुम्बरासी का रासिफर। रोज की कुम्बरासी देखने के लिए आप अमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन आल पर्स से लट करें। आपका दिन सुभो। नमस्त दोस्तो राधिकिश्णा।